उद्योगिक नीती उद्योगों की इस्थापना सरकार की नीती पर निर्भर करती है यदि सरकार की उद्योगिक नीती में उद्योगों की इस्थापना के लिए उदारता नहीं होगी तो कोई भी उद्योग पती उद्योग लगाने के लिए आगे नहीं आएगा उद्योग पती ऐसे देशों में अपनी पूंजी निवेश करते हैं जहां शाष के नीतियां लचीली होती हैं जहां शाषन अर्थ व्यवस्ता में हस्तक्षेप कम से कम करें और कर कम से कम हो जहां बुन्यादी सुईधायें जैसे सडक, बिजली, वयातायात, व्यवस्तितों नई उद्योगिक नीति का प्रभाव तीन प्रमुक नीतियां बनाई गई हैं जो निमनलिके थे हैं पहला उदारी करण उदारी करण का अर्थ हैं नियमों वब प्रक्रियाओं को आसान बनाकर लाइसेंस पर्मिट राज को कम करना जिससे विदेशी कम्पनियां अपनी प्रोध्योगी की वद तकनीकी के साथ भारत में कारखाने लगा सके या उद्योगिक विकास के लिए किया गया उपाय हैं जो साथवी पर्चवर्षी योजना काल में अपनाया गया आठवी पर्चवर्षी योजना में इसे और अधिक प्रोधसाहित किया गया निजी करण सरकार द्वारा सार्वजनिक उपक्रमों को निजी हाथों में बेचा जाना उन उपक्रमों का निजी करण करना कहलाता है विगत सालों में सार्वजनिक शेत्र में उपक्रमों के घटे लाब को देखते हुए इनके प्रबंधन में निजी शेत्र की भागीदारी बढ़ाने घटाने में चल रहे बिमार उपक्रमों को बंद करने की मांग तेजी से बढ़ने लगी सार्वजनी कुपक्रमों में लगातार बढ़ती समस्याओं के समाधान के लिए सरकार ने आर्थिक सुधार कारिक्रमों की श्रिंखला के दौर में सार्वजनी कुपक्रमों में वी निवेश की नीती अपनाई और इन सार्वजनिक उपक्रमों के निजी करण का मार्ग खोल दिया इस प्रक्रिया में सरकार ने सार्वजनिक उपक्रमों के अंश को बेचना आरंब किया इससे इनके प्रबंधन में निजी शेत्र की भागीदारी बढ़ी एवं अत्रिक्त संसाधनों का एकत्री करण भी हुआ वैश्वी करण या भूमंडली करण 1980 वा 1990 के दशकों में शुरू हुई वैश्वी करण की प्रक्रिया के तहत पूंजी के साथ साथ वस्तुएं और सेवाएं श्रमिक और संसाधन एक देश से दूसरे देश में स्वतंत्रता पूर्वक आ जा सकते हैं वैश्वी करण का मुख्य जोर घरेलू और विदेशी प्रतिसपर्धा को बढ़ाने पर है वैश्वी करण को हम दो तरह से समझ सकते हैं पहला एक आर्थिक वराजनेतिक प्रक्रिया जिसके तहत उत्पादन और वितरन का अंतराश्च्रे करण होता है अर्था देश के बीच उत्पादन, पूंजी, श्रम, विचारो वस संस्कृति के आवागमन या लेन देन में जो बाधाय थी या हैं उनका खात्मा ताकि पूरे विश्व में इन सब बातों का बे रोक टोक लेन देन हो सके दूसरा, वैश्वी करण को आगे बढ़ाने के लिए सुझाई गई नीतियां, जिने हम उदारी करण की नीति भी कहते हैं भारत में व्रिहद औद्योगिक प्रदेश औद्योगिक विकास की विशेस्ता होती है कि यदि एक इस्थान पर कुछ उद्योग विक्सित हो जाते हैं तो कई अन्युद्योग भी वही आकरशित होते हैं वहां आवश्यक सुधायें जिसे कुशल श्रमिक, परिवहन के साधन, मशीन के पूर्जे, व्यपार का प्रबंध आदी उपलब्ध हो जाते हैं यही कारण है कि औद्योगिक केंद्र विशाल नगरों एवं उसके आसपास के इलाकों में फैलता जाता है उसके आसपास के नगरों में भी कई उद्योग पर अपने लगते हैं इस प्रकार औद्योगिक प्रदेश विक्सित होता है साथ ही सरकार की निती भी इसे विक्सित करने में सहयोग देने लगती है जब कई प्रकार के उद्योगों का विकास इस्थानी रूप से उपलब्ध होने वाली सुईधाओं को ध्यान में रख कर किसी खास शेत्र में तेजी से किया जाता है तो ऐसे शेत्र को उद्योगिक प्रदेश कहा जाता है भारत में निम्दांकित अध्योगिक प्रदेश हैं पहला मुंबई पुणे प्रदेश दूसरा हुगली प्रदेश तीसरा बंगलुरु कोयंबटूर प्रदेश चोथा गुजरात प्रदेश पाचवा छोटा नागपूर प्रदेश छटवा विशाखापटनम गुन्टूर साथवा गुडगाउं दिल्ली मेरट प्रदेश आठवा कोल्नम तिरुवनंत पुरं प्रदेश